सो दोस्तों आप लोग कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। सो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Class 12 Hindi 100 marks के वैसे VVI Objective Question Answer जो कि आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। सो दोस्तों क्या आप लोग भी इस वर्ष बोर्ड परीक्षा देंगे? सो दोस्तों क्या आप लोग भी चाहते हैं कि आपका जो तैयारी हो काफ़ी बेहतर काफ़ी अच्छा हो? सो दोस्तों क्या आप लोग भी चाहते हैं कि फाइनल बोर्ड परीक्षा में एक भी प्रश्न नहीं छूटे? तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखें, कोशिश करें कि सही प्रश्न को याद कर सके, क्योंकि इस वीडियो में जितने ही प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है, इसलिए सही प्रश्न को आप लोग अच्छी तरह से याद कर लीजिए ताकि बोर्ड परीक्षा में एक भी प्रश्न नहीं छूटे। तो चलिए दोस्तों सही प्रश्न को प्रॉपर अच्छी तरह से देखते हैं। इससे पहले आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। साथ में इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए ताकि और भी छात्र छात्राएं जुड़ सके। तो चलिए दोस्तों सारे प्रश्न को देखते हैं। सो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं, हर एक वीडियो में बताते हैं कि प्रश्न का आंसर आप लोग पहले जानते हैं, प्रश्न पहले से याद है तो नीचे कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप लोग हर एक प्रश्न का आंसर कमेंट कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों एक एक करके सभी प्रश्न को देखते हैं। सो दोस्तों आपके स्क्रीन पर आपका पहला प्रश्न है, बातचीत साहित्य की कौन सी विद्या है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है बातचीत साहित्य की कौन सी विद्या है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है, निबंध है। तो दोस्तों एक का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, दोनों प्रश्न है, उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, चलित क्रम प्रधान कहानी है। तो दोस्तों दो का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, तीन प्रश्न कह रहा है कि जयप्रकाश नारायण रचित पाठ का नाम है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है जयप्रकाश नारायण रचित पाठ का नाम है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, संपूर्ण क्रांति। या आपसे एग्जाम पूछ सकता है संपूर्ण क्रांति के लेखक कौन है, तो जयप्रकाश नारायण जी हैं। तो दोस्तों तीन का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, चार प्रश्न कह रहा है कि दिनकर को कौन राष्ट्रीय सम्मान मिला था। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है दिनकर को कौन राष्ट्रीय सम्मान मिला था। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है, पद्म भूषण सम्मान मिला था। तो दोस्तों चार का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, पांचवें प्रश्न कह रहा है कि रोज शीर्षक कहानी के लेखक हैं। या आपसे एग्जाम पूछ सकता है रोज शीर्षक कहानी के रचनाकार कौन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है, अज्ञेय जी। तो दोस्तों पांच का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, छह नंबर प्रश्न कह रहा है कि प्रताप के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है प्रताप के संस्थापक कौन थे। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है गणेश शंकर विद्यार्थी। तो दोस्तों छह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, सातवां प्रश्न कह रहा है कि ओ सदा निराश शीर्षक पाठ के लेखक हैं। या आपसे एग्जाम पूछ सकता है ओ सदा निराश शीर्षक पाठ के रचनाकार कौन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है जगदीश चंद्र माथुर। तो दोस्तों सात का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो आठवां प्रश्न कह रहा है कि मोहन राकेश का जन्म कब हुआ था। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए है 8 जनवरी 1925 को हुआ था। तो दोस्तों 8 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। इस वीडियो में जितने ही प्रश्न हैं आपके बोर्ड परीक्षा दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए एक एक प्रश्न को याद कर लीजिए। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं नौ प्रश्न कह रहा है कि प्रगति और समाज के लेखक हैं। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है प्रगति और समाज के लेखक कौन है। तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है नावर सिंह। तो दोस्तों नौ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं दसवां प्रश्न कह रहा है कि हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक हैं। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर ऑप्शन हम बात करें तो ए इसका राइट आंसर है भरत जी श्रीवास्तव। इस मल्ल जी का जो पूरा नाम है वह भरत जी श्रीवास्तव है। आपको ऑप्शन में ये भी दे सकता है मल्ल जी, ठीक है। तो हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है तो मल्ल जी, जिनका पूरा नाम है भरत जी श्रीवास्तव। तो 10 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो ग्यारहवां प्रश्न कह रहा है कि उदय प्रकाश जी किस पत्रिका के संपादक थे। तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है दिनमान। तो दोस्तों 11 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं बारहवां प्रश्न कह रहा है कि जो लोग भयभीत हैं वे क्या नहीं हो सकेंगे। तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है मेधावी। तो दोस्तों 12 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट जुड़ सके। इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखें तो आपके सामने आई बटन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके आप लोग आसानी से और भी वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगले जो यहाँ पे प्रश्न है 13 नंबर काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कह रहा है कि जायसी का जन्म स्थान था। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी है अमेठी। तो दोस्तों 13 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। सो दोस्तों अभी तक आप लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जाके जल्दी से जुड़ जाए, जिसका लिंक हम वीडियो के नीचे दे दिए हैं, या आपको टेलीग्राम पे जाना, आपको सर्च करना है Educationbyguptaji, वहाँ पे आ जाएगा और आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। जुड़ने से ये फायदा होगा, फ्री में पीडीएफ नोट्स और जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो होगा ये आपको मिल जाएंगे। तो जाके जल्दी से जुड़ जाइए। यहाँ पे देख सकते हैं जो चौदह प्रश्न कर रहा है कि सूरसागर के कवि हैं। तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है सूरदास। चौदह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह प्रश्न कह रहा है कि तुलसीदास का मूल नाम क्या था। तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है राम बोला। तो दोस्तों पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, सोलह प्रश्न कह रहा है कि भक्तमाल के रचयिता कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर है नाभा दास। दोस्तों सोलह का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो सत्रहवां प्रश्न कह रहा है कि भूषण किस काल के कवि हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले तो डी, इसका राइट आंसर है रीति काल के कवि है। भूषण किस काल के कवि है? तो रीति काल के कवि है। सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो अठारहवां प्रश्न कह रहा है कि तुमुल कोलाहल कलह में शीर्षक कविता के रचयिता कौन है? आपसे एग्जाम पूछ सकता है तुमुल कोलाहल कलह में शीर्षक कविता के रचयिता कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए है जयशंकर प्रसाद। तो दोस्तों अठारह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं सबसे पहले शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट को हेल्प मिल सके। सो आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो उन्नीसवां प्रश्न कह रहा है कि सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी कविता कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है पुत्र वियोग। या आपसे एग्जाम पूछ सकता है पुत्र वियोग कविता किसके द्वारा लिखा गया है? तो सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा लिखा गया है। तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो बीसवें प्रश्न कह रहा है कि शमशेर बहादुर सिंह को हिंदी साहित्य में क्या कहा जाता है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है शमशेर बहादुर सिंह को हिंदी साहित्य में क्या कहा जाता है? इसका जो राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर है कवियों के कवि कहा जाता है। तो बीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं इक्कीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि इनमें से कौन मुक्तिबोध की कौन सी रचना है? तो इस, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा जन जन का चेहरा एक। या आपसे एग्जाम पूछ सकता है इनमें से मुक्तिबोध की कौन सी रचना है, या यहाँ पे चार ऑप्शन दे दिया और पूछ देगा कि निम्न में से मुक्तिबोध की रचना कौन सी है या कौन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन बी हो जाएगा जन जन का चेहरा एक। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो बाईसवां प्रश्न कह रहा है, यहाँ पे काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कह रहा है कि पाठ्य पुस्तक में रघुवीर सहाय की संकलित अधिनायक कविता कैसी कविता है? यहाँ तो कह रहा है कि पाठ्य पुस्तक में रघुवीर सहाय की संकलित अधिनायक कविता कैसी कविता है। नीचे चार ऑप्शन दिया है, अगर आप लोग इसका आंसर जानते हैं तो कमेंट कीजिए। इसका जो राइट आंसर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, जो कि हम बात कर ले व्यंग्य प्रधान कविता है। यानी तो पाठ्य पुस्तक में रघुवीर सहाय की संकलित अधिनायक कविता कैसी कविता है? तो व्यंग्य प्रधान कविता है। तो दोस्तों बाईस का राइट आंसर ऑप्शन ए है।
तो दोस्तों आपको याद है कि यह जो अधिनायक कविता है कैसी कविता है, तो व्यंग प्रधान कविता है। तो 22 का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है। ये प्रश्न है जो कि पूछे गए प्रश्न है, तो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो तेईसवें प्रश्न कह रहा है कि प्यारे नन्हे बेटे को कविता में लोहा किसका प्रतीक है? तो इसका जो राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी है, क्रम का प्रतीक है। तो दोस्तों तेईस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चौबीसवें प्रश्न कह रहा है कि इनमें अशोक वाजपेयी की कौन सी रचना है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन बी है, हार जीत। तो दोस्तों चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं पच्चीसवें प्रश्न कह रहा है कि ज्ञानेंद्र पति जी किस युग के कवि हैं? तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए है, आधुनिक काल के जो कि कवि हैं। तो दोस्तों 25 का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है। सो दोस्तों हमसे इंस्टाग्राम पे बात करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम को फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक हम वीडियो के नीचे दे दिए हैं, या चैनल के अबाउट में आपको जाना है, वहां से आपको फॉलो कर देना है, ठीक है। तो आप लोग जाके जल्दी से जुड़िए इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, जहां से भी मर्जी है जुड़ जाइए, जितने भी हमारा सोशल अकाउंट है, सोशल अकाउंट है, ठीक है, तो वहाँ से जाके जुड़ जाइए। और यहाँ पे देख सकते हैं जो छब्बीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि राष्ट्र का भाववाचक संज्ञा है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर है राष्ट्रीय। तो दोस्तों 25 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं सत्ताईस नंबर प्रश्न है, मैं सब निम्नलिखित में कौन सा है? यहाँ तो कह रहा है कि मैं सब निम्नलिखित में कौन सा है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है, सर्वनाम है। मैं क्या, मैं शब्द जो है वह सर्वनाम है। तो सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठाईस नंबर प्रश्न करा है कि जल का विशेषण है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए है, ए हो जाएगा जलीय। तो दोस्तों अट्ठाईस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं उनतीस नंबर प्रश्न करा है कि कर्मवाच्य का उदाहरण है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले तो बीस का राइट आंसर है कामना से चिट्ठी लिखी जाती है। तो दोस्तों उनतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तीसरा प्रश्न है, मैंने आम खाया है वाक्य का उदाहरण, यानी कि दोस्तों कह रहा है कि मैंने आम खाया है इस वाक्य का उदाहरण है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन सी है, आशस्त्र भूत का उदाहरण है। तो दोस्तों तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं इकतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि लड़का पेड़ से गिर पड़ा, लड़का पेड़ से गिर पड़ा, इसमें किस कारक की विभक्ति लगी है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन डी है, जो कि अपादान कारक की विभक्ति लगी है। तो इकतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है। तो दोस्तों आपको बता दें इस क्लास में Class 12 Hindi 100 marks के कुल यहाँ पे इकतीस VVI ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सही सही नीचे कमेंट करें। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी नीचे कमेंट करें। उम्मीद करती है वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि लाइक करने में एक रुपया भी नहीं लगता है, तो एक लाइक कर दीजिए और साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले।
सो दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि वीडियो देख के चले जाते हैं, उनको अच्छा भी लगता है लेकिन वह कमेंट नहीं करते हैं। तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। सो दोस्तों आप लोग ये भी कमेंट कीजिए कि आपको कौन से सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो चाहिए ताकि उसी के ऊपर वीडियो आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।